नमस्कार, anaadi TV देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ ऋषिका गुप्ता और सबसे पहले आप सभी दर्शकों को धनतेरस के इस खास दिन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। धनतेरस का आज खास दिन है, यानी कि माँ लक्ष्मी को मनाने का दिन, भगवान कुबेर को मनाने का दिन, भगवान धन्वंतरी को मनाने का दिन। आज के दिन विशेष पूजा अर्चना इसीलिए भी की जाती है ताकि माँ लक्ष्मी की कृपा आपके घर पर, आपके ऊपर हमेशा बनी रहे, सुख समृद्धि हमेशा आपके घर में रहे, साल भर तक आपको सुख मिले, समृद्धि मिले, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। और इसीलिए ये पूजा अर्चना विशेष तरीके से भी की जाती है और इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए पंडित अरविंद तिवारी जी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। पंडित जी से जानेंगे कि क्या शुभ मुहूर्त है माँ को मनाने का, किस शुभ मुहूर्त में पूजा अर्चना करनी है और आज के दिन क्योंकि खरीदारी का विशेष विधान होता है तो क्या आपको खरीदना चाहिए, क्या ऐसी चीज अपने घर में लेकर आना चाहिए कि फिर आपके घर का जो भंडार है वो कभी खाली ना हो। पंडित जी बहुत स्वागत है anaadi TV पर और शुरुआत आपके साथ इसी के साथ करेंगे आ, क्योंकि देखिए धनतेरस का जो त्यौहार है, सबसे पहले इस दिन के खास मायने क्या हैं, क्यों इस त्यौहार को मनाया जाता है दिवाली के दो दिन, क्योंकि पांच दिन का ये विशेष महोत्सव होता है, दो दिन पहले इस त्यौहार को मनाया जाता है और आज के दिन के खास मायने क्या हैं?
बिल्कुल, anaadi TV के सभी दर्शकों को पंडित अरविंद तिवारी का बहुत बहुत नमस्कार। और आज का बहुत महत्वपूर्ण पर्व है धनतेरस, धन त्रयोदशी जिसको कहा जाता है, उसकी आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जैसा ऋषिका जी ने मेरे से पूछा तो बिल्कुल हम हमारे दर्शकों को बताएँगे कि आज के दिन का खास महत्व क्या है। देखिए, धनतेरस, धन शब्द जुड़ा हुआ है और तेरस यानी त्रयोदशी, तो ये अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण दिन है। धन जो है, धन पैसे से भी जुड़ा हुआ है और धन का दूसरा जो मायने है वो है धन्वंतरी, माने आयुर्वेद के देवता और हम सबको हर प्रकार की बीमारियों से मुक्ति दिलाने वाले देव भगवान धन्वंतरी का आज प्राकट्य उत्सव है। आज के दिन वो प्रकट हुए थे, अपने हाथ में अमृत कलश लेकर आए थे और जैसा हम सभी जानते हैं कि उनके प्राकट्य से पहले इस पूरे ब्रह्मांड पर बहुत ज़्यादा बीमारियों का आतंक था, चाहे देव, दानव, असुर, यक्ष, गंधर्व, किन्नर, जितने भी लोग थे इन सबकी असामयिक मृत्यु हो जाती थी। कोई चिरायु नहीं होता था। जैसे आ, उस समय लगभग आयु मानी जाती थी, चूँकि हमारे यहाँ महर्षि पाराशर का पंचांग था तो 120 वर्ष की आयु मानी जाती थी, लेकिन 120 वर्ष की आयु को भी लोग पार नहीं कर पाते थे। तो देवता और दानवों के बीच में विचार विमर्श हुआ। देवताओं के गुरु भगवान बृहस्पति ने कहा कि यदि समुद्र मंथन किया जाता है तो समुद्र मंथन से बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो निकलेंगी जिससे असुर, देव, दानव, गंधर्व, किन्नर, यक्ष सभी को लाभ होगा। तो समुद्र मंथन करने का निश्चय किया गया। मंदराचल पर्वत को मथानी बनाकर बासुकी नाग या बहुत सारे उसमें शेष नाग का भी वर्णन आता है, लेकिन मूलतः एक बड़े नाग को लेकर रस्सी बनाकर, मथानी बनाकर मंदराचल पर्वत को और समुद्र मंथन किया गया। आपको यदि समुद्र मंथन के बारे में देखना है तो आप एक बार आप जाएं, खासतौर से झारखंड में जहां पर देवघर बाबा बैद्यनाथ विराजते हैं, वहां से 100 किलोमीटर दूर आज भी मंदराचल पर्वत है और उस पर आप देखेंगे तो रस्सियों के जो निशान होते हैं वो आपको बहुत आसानी से दिखाई देंगे। तो कहने का तात्पर्य है कि ये घटना घटी और आज भी उसके प्रमाण मौजूद हैं। जब समुद्र मंथन किया गया तो भगवान धन्वंतरी प्राकट हुए, अपने कंधे पर वो एक अमृत कलश लेकर प्रकट हुए और उस अमृत कलश में अमृत था और एक हाथ में आयुर्वेद का ग्रंथ उनके हाथ में था, जिसके बाद इस पूरे ब्रह्मांड में जितनी भी बीमारियां हैं, जितनी भी खासतौर से शारीरिक कष्ट हैं, उन सभी कष्टों का निवारण उस ग्रंथ में वर्णित किया गया और उसको वेद का ही एक अंग माना गया। तो आज भगवान धन्वंतरी के प्राकट्य का दिवस है, उनकी विधिपूर्वक पूजा अर्चना की जाती है ताकि आप शतायु हों, उनके चरणों में औषधियां रखी जाती हैं। तो एक तो उनकी पूजा होती है, दूसरा धन के जो खजांची हैं, जिसको आप कह लें कि गवर्नर हैं, वो हैं भगवान कुबेर, आज उनकी पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही चूंकि आज से तीसरे दिन, चूंकि दीपावली का पर्व है, माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना का पर्व है, तो उनके निमित्त उनके स्वर्ण आभूषण और बहुत सारी चीजें खरीदी जाती हैं। तो आज उन सबको खरीदने का दिन है। तो आइए हम सब मिलकर आज के इस पर्व को विधि पूर्वक मनाते हैं।
आ, बिल्कुल पंडित जी, बहुत सुंदर प्रसंग आपने सुनाया कि कैसे भगवान धन, धन्वंतरी का प्राकट्य हुआ था। अब इसके साथ ज़रा ये भी बताइए, क्योंकि जैसे कि आ, कोई भी त्यौहार हो, आज के समय में हम देख रहे हैं दो दिन मनाया जाने लगा, चाहे वो दीपावली हो, रक्षाबंधन हो, होली भी हो, ऐसे ही धनतेरस को लेकर भी कहा जा रहा है कि दो दिन मनाया जाएगा, तो फिर किस तिथि पर वो मनाया जाए, किस तारीख पर मनाया जाए?
देखिए, इस बार धनतेरस जो है वो 29 अक्टूबर की है और चूंकि दोपहर में प्रारंभ हुई है और अगले दिन संधि काल, यानी आप देखिए कि अगले दिन भी धनतेरस का मुहूर्त रहेगा सुबह प्रातःकाल 12 बजे तक। अगले दिन से नरक चतुर्दशी यानी छोटी दीपावली प्रारंभ होगी। देखिए, हमारे यहाँ का जो कैलेंडर है, चूँकि हम लोग चंद्रमा की गणना के आधार पर भारतीय जो कैलेंडर है, भारतीय जो पंचांग है, वो निर्धारित किए जाते हैं। और कई बार आपने देखा होगा, एक बहुत सुंदर सा शब्द आपने सुना होगा, अधिक मास, एक महीना बढ़ भी जाता है, वो हर चौथे साल में एक बार बढ़ता है। जैसे आपने फरवरी को देखा है कि 28 की फरवरी होती है और चौथे साल में एक बार लीप ईयर आता है, 29 की होती है। हमारे यहाँ चंद्रमा की गणना के आधार पर तिथियों का के बारे में कहा जाता है, क्योंकि सुबह प्रातःकाल जो उदया तिथि जिसको कहा जाता है, माने जिस लग्न में जिस तिथि में सूर्य उदय होता है उस तिथि को हम लोग उदया तिथि कहते हैं। तो आप देखेंगे कि दोपहर में वो त्रयोदशी तिथि मिल रही है और प्रदोष युक्त जो तिथि होती है उस तिथि में ही धनतेरस मनाई जाती है। तो प्रदोष युक्त जो त्रयोदशी है वो केवल 29 अक्टूबर को है। तो आप सभी लोग मिलकर 29 अक्टूबर के दिन धन त्रयोदशी मनाएं, धनतेरस मनाएं। अपने जीवन को खुशहाल करने के लिए आप इस पर्व को मनाइए। आयुर्वेद के देवता की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करिए, देखिए आपको एकदम लाभ जरूर प्राप्त होगा।
आ, बिल्कुल पंडित जी, आपने बहुत बड़ा कंफ्यूजन जो है वो दर्शकों का दूर कर दिया है, क्योंकि दो दिन को लेकर, क्योंकि 29 को मनाएं या 30 को मनाएं, ये कई सारे सवाल सामने आते हैं। अब बात कर लेते हैं शुभ मुहूर्त की। आज के दिन का शुभ मुहूर्त क्या है, किस समय पूजा अर्चना दर्शकों को भी करनी है?
देखिए, आज पूजा अर्चना आपको शाम को प्रदोष काल यानी वृषभ लग्न में पूजा करनी है। क्योंकि वृषभ लग्न शुरू होगा छह बज के चार मिनट से सात बज के इकतालीस या इक्यावन मिनट तक, अलग अलग जगह अलग अलग प्रकार से है, आठ से दस मिनट का फर्क उसमें आता ही है। तो आप इस दौरान पूजा अर्चना कर सकते हैं, बाजारों में जाकर खरीदारी कर सकते हैं। वैसे तो पूरे टाइम आप कर सकते हैं, लेकिन यदि इस विशेष मुहूर्त में आप पहले घर से भगवान धन्वंतरी, भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें, तदुपरांत आप जाकर जो है बाजार से खरीदारी करें, तो निसंदेह आपको आपके जीवन में बहुत हद तक लाभ की प्राप्ति होगी।
तो ये हो गया शुभ मुहूर्त। और देखिए तमाम एक एक चीज करके एक एक सीढ़ी हम जैसे कहें कि वो हम बढ़ते जा रहे हैं कि कैसे आज का त्यौहार मनाया जाना है धनतेरस। और अब सबसे महत्वपूर्ण बात, क्योंकि धनतेरस माना ही इसीलिए जाता है, आज के दिन विशेष खरीदारी की जाती है, सोना चांदी की खरीदारी हो या फिर लोग आज के दिन में ये कहा जाता है, पुराने मान्यता ये है कि कुछ ना कुछ आज के दिन खरीदना चाहिए। तो क्या विशेष तौर पर पंडित जी खरीदना चाहिए? सोना चांदी खरीदे या फिर बर्तन खरीदे? अगर बर्तन खरीदने हैं तो कौन सा बर्तन खरीदना चाहिए आज के दिन?
बहुत सुंदर प्रश्न ऋषिका जी आपने किया। देखिए, भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर पैदा हुए थे, तो सबसे पहले तो आज कलश खरीदने का विधान है कि आप एक ऐसा कलश लेकर आए जिसमें आप जल भर कर रख सकें। देखिए, सबसे ज़्यादा परेशानी जल को लेकर ही है, अशुद्ध जल आता है, तो आप एक कलश लेकर आए। और चूँकि आयुर्वेद के देवता हैं, उन्होंने फिटकरी का इस्तेमाल बताया था कि अशुद्ध कीटाणुओं का जो दूर करने के लिए आप फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आपको आज भोजन बनाने से जुड़े हुए कुछ भी सामान ज़रूर खरीदना चाहिए, क्योंकि आप जो अपने घर में, क्योंकि माता लक्ष्मी का वास सबसे ज़्यादा आपके घर में कहीं होगा तो वो आपके किचन या रसोई घर में वो हमेशा आती हैं। तो रसोई घर से जुड़ी हुई चीज़ें वैसे तो सोना चांदी सभी लोग खरीदते हैं, माता के निमित्त स्वर्ण आभूषण खरीदे जाते हैं, लेकिन यदि आप नहीं खरीद सकते तो एक सोने का सिक्का ले लीजिए, छोटा दस ग्राम का, पाँच ग्राम का, एक ग्राम का। आपकी क्षमता नहीं है तो चांदी का सिक्का ले लीजिए। आपकी क्षमता नहीं है तो आप एक चम्मच, एक कटोरी भी ज़रूर खरीदिए, क्योंकि आप जितने, जितना जो भी आप खरीदेंगे वो कई गुना, आप मान के चलिए कि त्रयोदशी का दिन है तो वो कम से कम तेरह गुना आपको उसका फल प्राप्त होगा। शास्त्रों में तो यहाँ तक वर्णन है कि आप जो भी चीज़ खरीदेंगे वो सहस्त्र गुना तक बढ़ जाती है, एक हज़ार गुने तक उसका प्रभाव बढ़ता है। और आपके घर में आज के दिन लाई गई चीज़ें, आप धन सुख संपदा एक हज़ार गुने तक आपको प्राप्त होती है। तो आज ज़रूर खरीदिए, कोई भी सामान खरीदिए, चम्मच, एक छोटी सी चम्मच जो कि दस बारह रुपए की आती है वही खरीद लाइए। आप हर व्यक्ति की अपनी क्षमता का है, लेकिन आज के दिन सिक्का खरीदने का विधान होता है, क्योंकि वो स्वर्ण मुद्रा कही जाती है। माता को भेंट स्वरूप जब मध्य रात्रि में दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी की विधि पूर्वक पूजा अर्चना होती है तो स्वर्ण मुद्रा उनके सम्मुख रखी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि उसमें उनका प्रवेश होता है। तो आइए हम सब मिलकर आज के दिन इस प्रकार से खरीदारी करें।
बिल्कुल पंडित जी, तो आज के दिन आपको भोजन से जुड़ा हुआ कोई ना कोई सामान अवश्य खरीदना है, क्योंकि जैसे कि अभी पंडित जी ने बताया कि कई गुना तक वो जो चीज़ें हैं वो बढ़ जाती है और आपके घर में समृद्धि हमेशा बनी रहती है। और अब पंडित जी बात कर लेते हैं पूजा की, क्योंकि आपने मुहूर्त तो बता दिया, लेकिन अब पूजा किस तरह से करनी है। दूसरा पंडित जी, कंफ्यूजन रहता है श्री यंत्र को लेकर, कुबेर यंत्र को लेकर, तो ये कंफ्यूजन आप थोड़ा सा दूर कीजिए कि किस यंत्र की पूजा धनतेरस के दिन करनी चाहिए।
चलिए सबसे पहले पूजा की विधि मैं बता देता हूँ। तो आप के घर में यदि तीनों देवी देवताओं का कोई विग्रह है, फोटो है, चित्र है, मूर्तियां हैं, तो आप उनको ले लीजिए। खासतौर से धन्वंतरी भगवान की आज विशेष तौर पर पूजा की जाती है। आपके पास उनकी मूर्ति ना हो तो बाजार से आपको बहुत सुंदर सा चित्र आपको मिलेगा। ठीक उसी प्रकार से भगवान कुबेर का चित्र भी लेकर आइए। और माता लक्ष्मी की मूर्ति तो हर घर में होती है, तो आप उन तीनों को लीजिएगा, लेकिन भगवान गणेश को मत भूलिएगा, क्योंकि पहली पूजा तो भगवान गणेश की होती है। तो सबसे पहले क्या करना है, आप अपने घर के जो उत्तर पूर्व की दिशा है, जिसको हम ईशान कोण कहते हैं, वहां पर आप उस स्थान को आप हल्दी से लेप, लेपन कर लीजिए। और उसको लेपन करने के बाद वहां पर थोड़ा सा आटा और उसके ऊपर अक्षत यानी चावल रखिए। तदुपरांत उस पर एक लकड़ी का पटा और लाल रंग के वस्त्र जरूर बिछाइए, जो कि शक्ति का प्रतीक होते हैं। आपको आयुर्वेद की शक्ति को भी प्राप्त करना है और माता महालक्ष्मी की शक्ति को भी प्राप्त करना है। तो आप उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछा दीजिए और उस पर एक थाली रखिए, कांसे की, तांबे की, स्टील की, जो आपके पास हो, चांदी की या स्वर्ण की, जो आपके पास उपलब्ध हो उसको रखिए। उसमें तीनों मूर्तियों को बिठाइए, यदि मूर्ति नहीं है तो फोटो बिठा दीजिए। और उसमें प्रतीकात्मक रूप से आपको पंचोपचार के साथ पूजा अर्चना करनी है। प्रतीकात्मक माने उनके ऊपर से उठाते हुए एक कटोरी में दूध, पंचोपचार का तात्पर्य है पांच प्रकार से भगवान की पूजा करना। वो पांच क्या चीजें हैं? दूध, दही, घी, शहद और शक्कर। तो आप इन चीज़ों से प्रतीकात्मक रूप से पूजा करिए। फिर उनको सिंदूर ज़रूर लगाइए। रक्त चंदन का सिंदूर लगा सकते हैं या सिंदूर लगा सकते हैं। सबसे सुंदर चीज जो आज के दिन चढ़ाई जाती है वो होती कमल का पुष्प। ऐसा माना जाता है भगवान धन्वंतरी भी कमल के पुष्प पर प्रकट हुए थे समुद्र मंथन से, तो कमल का पुष्प उनको भी चढ़ाइए। तीन कमल ले आइए। माता महालक्ष्मी तो कमला सना है, वो कमल के आसन पर ही विराजमान होके समुद्र मंथन से निकली थी, तो आप माता को भी कमल चढ़ाइए और सफ़ेद कमल में चढ़ाइए, ऑरेंज या अलग-अलग तरह के जो कमल आते हैं उनको आप चढ़ाइए। तदुपरांत कमल चढ़ाने के बाद मिष्ठान का भोग लगाइए, जो भी मिठाई सहज रूप से आपको मिल सके। लेकिन यदि पीली मिठाई या आपको दूध से बनी हुई कोई मिठाई मिल जाए जो कि माँ को बहुत पसंद है, तो आप उसका भोग ज़रूर लगाइए। तदुपरांत आप उनकी आरती करिए। और आज के दिन चूंकि धन्वंतरी प्रागट्य हुए हैं तो जड़ी बूटियां भी उनको चढ़ाई जाती हैं, तो विभिन्न प्रकार की जो जड़ी बूटियां हैं वो आप उनको चढ़ाएंगे और उसके बाद भगवान धन्वंतरी अपना विशेष आशीष उन जड़ी बूटियों में देंगे, तो बहुत आनंद की अनुभूति होगी। और यदि आपने पहले से ही माता महालक्ष्मी का कुछ सामान खरीद कर लाकर रखा हुआ है तो आज इस समय आप उनको वो भी चढ़ाइए। नहीं लाए हैं तो बाजार चले जाइए, लेकर आइए और बाद में जरूर उनको अर्पित करेंगे। और अर्पित करेंगे तो आपके घर में कई गुना वृद्धि अवश्य होगी।
आ, बिल्कुल पंडित जी, ये तो पूजा का उपाय हो गया और यंत्रों को लेकर मेरा जो सवाल था उसका भी जरा जवाब दीजिएगा।
बिल्कुल मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, श्री यंत्र, कुबेर यंत्र के बारे में बात होती है तो आज के दिन श्री यंत्र की पूजा की जाती है। देखिए, श्री यंत्र आपको बने बनाए बाजार में बहुत आसानी से मिल जाएंगे, हालांकि कुबेर यंत्र भी मिलता है, लेकिन कुबेर यंत्र को बनाने का विधान बहुत ही कठिन है, शुद्धता उतनी हो नहीं पाती है। हालांकि आपको कागज पर फ्रेम किए हुए मिल जाएंगे तो आप चाहें तो वो भी ला सकते हैं। लेकिन आज के दिन आप कुबेर यंत्र और श्री यंत्र यदि आपको सामूहिक रूप से शुद्ध रूप से प्राप्त हो जाता है तो उसकी तो बात ही निराली है। अब यंत्र पूजा थोड़ा सा मुश्किल कार्य होता है, क्योंकि यंत्र को जागृत करना अपने आप में बड़ी बात होती है। जैसे हमारे यहाँ एक बड़ी बात होती है, तंत्र की बात होती है। तंत्र माने इंग्लिश में उसको कहा जाता है सिस्टम। सिस्टम कैसे चलता है, उसमें सिस्टम में तीन भाग होते हैं, मंत्र, यंत्र और तंत्र। माने जो यंत्र होता है उसको चलाने के लिए आपको मंत्र का ज्ञान होना बेहद आवश्यक है। यदि आप मंत्र नहीं बता पाएंगे तो वो यंत्र चलेगा कैसे और फिर वो सिस्टम कैसे डेवलप होगा जिससे आपको धन प्राप्त होगा। जैसे आप उसको ऐसे समझ लीजिए कि आपके पास एक मोबाइल है, मोबाइल में यदि कोई सॉफ्टवेयर नहीं डला हुआ है तो आप जब तक उसमें सॉफ्टवेयर नहीं डालेंगे या कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर नहीं डालेंगे तो कंप्यूटर चलेगा कैसे? तो उस यंत्र को चलाने के लिए सॉफ्टवेयर रूपी मंत्र का ज्ञान होना और किस सिस्टम से पूजा आपको करनी है वो उसका ज्ञान होना बेहद आवश्यक है।
बिल्कुल।
उसके लिए आपको किसी बहुत योग्य गुणी विद्वान ब्राह्मण की आवश्यकता है जो उस यंत्र को बनाना जानता हो, उस यंत्र को कैसे सिद्ध किया जाता है, उसकी कैसे पूजा अर्चना की जाती है। यदि आपको नहीं आता है आप लेकर आइए, भगवान के सम्मुख उसको रख दीजिए, हाथ जोड़कर प्रार्थना करिए कि हे प्रभु, हे ईश्वर, हे कुबेर, हे धन्वंतरी देव, हे माता लक्ष्मी, हम कुछ भी नहीं जानते हैं, सब कुछ आपके पास है, आप ही इसी यंत्र को जागृत करिए। मेरा ऐसा विश्वास है कि माता और भगवान के सम्मुख रखकर भी वो यंत्र कई गुना काम अवश्य करता है।
बिल्कुल, तो जो यंत्रों को लेकर दर्शकों को कंफ्यूजन था वो आपने निश्चित तौर पर दूर कर दिया है पंडित जी।
हम्म।
और देखिए जहां पर बात की जाती है राशियों को लेकर या तमाम चीज़ों को लेकर कि किस राशि वाले आ, कौन सा बर्तन खरीद कर लाए या वो किस तरह से पूजा करे या कौन से रंग के पुष्प चढ़ाए, तो ऐसा कोई एक उपाय बता दीजिए कि दर्शकों की जो राशियों का कंफ्यूजन है वो दूर हो जाए कि भाई राशि का कोई कंफ्यूजन नहीं है, हर राशि वाले ये उपाय कर सकते हैं।
बिल्कुल, मैं विभिन्न, चूंकि आज धन्वंतरी का दिन है तो मैं हर राशि के हिसाब से आपको एक जड़ी बूटी बता देता हूं। तो आज आप भगवान धन्वंतरी को उसको अर्पित कर दीजिए। तो यदि आप मेष राशि वाले जातक हैं तो आज के दिन आपको जो है खासतौर से रक्त चंदन जो है वो आज भगवान धन्वंतरी को अर्पित करना चाहिए। वृषभ राशि वाले जातक हैं उनको आज अश्वगंधा भगवान की जड़ी आती है, आप पाउडर मत लाइए, खड़े स्वरूप में लाइएगा, क्योंकि भगवान को अर्पित खड़े स्वरूप में ही किया जाता है। अश्वगंधा चढ़ाइए। यदि आप मिथुन राशि और कन्या राशि के जातक हैं तो आज आपको गोक्षरू यानी गोखरू जिसको कहा जाता है, दो प्रकार के गोक्षरू आते हैं, छोटा गोक्षरू और बड़ा गोक्षरू जिसको गोखरू भी कहा जाता है, आप उसको अर्पित करिए। फिर उसके बाद यदि आप कर्क राशि के जातक हैं तो आज आपको शतावर जरूर अर्पित करना चाहिए। वहीं आप सिंह राशि के जातक हैं तब भी आप रक्त चंदन अर्पित करिए। यदि आप तुला राशि के जातक हैं तो आज आपको जो है कौंच के जो बीज हैं उनको अर्पित करना चाहिए। यदि आप वृश्चिक राशि के जातक हैं तो आपको आज अर्पित करना है भगवान को लाल रंग का एक अच्छा कमल, जिसको हम कमल का जो पुष्प होता है उसको आप अर्पित करिए। उसके बाद जो है यदि आप धनु और मीन राशि के जातक हैं तो आज आपको भगवान को अर्पित करना है केसर, आप केसर उनको अर्पित कर सकते हैं। यदि आप कुंभ और मकर राशि के जातक हैं तो आज के दिन भगवान को काली मूसली मूसली एक आती है तो वो काले रंग की होती है तो आप उनको अर्पित करें। सफ़ेद रंग की मूसली भी आती है, आप वो भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन मकर और कुंभ राशि वालों को काली मूसली यदि वो अर्पित करेंगे तो बहुत लाभकारी होता है। इसके अलावा आप कोई भी बर्तन लाकर आप भगवान को अर्पित कर सकते हैं, चांदी का सिक्का अर्पित कर सकते हैं, कुछ भी सामान हो वो अर्पित करें, लेकिन आज अपनी राशि अनुसार आयुर्वेद की चीज भगवान को अर्पित करेंगे तो आपके जीवन में स्वस्थ जीवन आप जरूर जी पाएंगे।
बिल्कुल पंडित जी, जिस तरह से आपने बताया, देखिए हर राशि के हिसाब से आपने औषधि बता दी है, तो क्या अब ये माना जाए, देखिए क्योंकि धन के लिए तो पूजा आज के दिन की जाती है, जिनको कोई बीमारी है या फिर उस बीमारी से कोई उपाय करना चाहे आज के दिन तो वो भी कर सकते हैं?
बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए एक बहुत सुंदर सी चीज आयुर्वेद में है, वो है च्यवनप्राश। तो आप चाहें तो किसी अच्छी कंपनी का जो कि बहुत शुद्ध तरीके से च्यवनप्राश बनाती है, वो सभी लोग कर सकते हैं। जड़ी बूटियां ना भी मिले, उस च्यवनप्राश में हर प्रकार की औषधि तत्व समाहित होते हैं। तो आज एक अच्छा च्यवनप्राश जरूर बाजार से खरीदिए, भगवान को चढ़ाइए, रात को स्वयं भी उसका दूध के साथ सेवन करिए एक चम्मच, तो मुझे लगता है कि आपके शरीर की जो बीमारियां हैं आप हमेशा स्वस्थ और प्रसन्नचित्त जरूर बने रहेंगे।
स्वस्थ बने रहेंगे, बिल्कुल पंडित जी, और एक आखिरी प्रश्न का जवाब मैं आपसे चाहूंगी। देखिए युवाओं की अगर हम बात करें तो जॉब से रिलेटेड आजकल कई सारी समस्याएं होती हैं। धनतेरस का आज दिन है, क्योंकि आपने बताया कि अगर स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हैं तो किस तरह से पूजा अर्चना करनी चाहिए, और क्योंकि धन के लिए आज के दिन विशेष पूजा की जाती है, तो क्या किसी को जॉब संबंधित समस्याएं हैं वो भी कोई उपाय आज के दिन कर सकते हैं?
बिल्कुल, एक बहुत सुंदर सा, आपने चूंकि यंत्र की बात की थी तो एक बहुत सुंदर सा यंत्र है, आपने अमूमन देखा होगा कि वो यंत्र दीपावली की पूजा के आसपास बनाया जाता है, मार्केट में मिल भी जाता है, जिसको हम लोग बीसा यंत्र कहते हैं। माने आप कहीं से भी जोड़ लीजिए, उसमें टोटल योग बीस ही आता है। और उसके बारे में कहा जाता है जिसके पास हो बीसा उसका क्या करेगा जगदीशा। जगदीशा माने भगवान विष्णु। तो आप उस यंत्र को लाइए, पूजा में रखिए, फिर आप उसको अपने पर्स में रख लीजिए। जब भी आप किसी कंपटीशन या किसी काम के लिए जाएं उसको साथ में लेकर जाएं, परंतु ध्यान रखें अशुद्धि ना हो। आप उसको रखते रखने के बाद मांस मदिरा या किसी भी प्रकार के अनैतिक कार्यों में लिप्तताओं से दूर रखेंगे, तभी वो यंत्र कारगर साबित होगा। रखेंगे तो कार्य क्षेत्र में जरूर लाभ होगा।
आ, बिल्कुल पंडित जी, तो आज आपने जाना कैसे धनतेरस के दिन आपको विशेष पूजा करनी है, भगवान कुबेर को, भगवान धन्वंतरी को, मां लक्ष्मी को किस तरह से आपको मनाना है, और क्योंकि राशियों के अनुसार भी हमने आपको बताया, पंडित जी ने बताया कि किस राशि वालों को किस तरह से किस औषधि का उपयोग आज के दिन पूजा में करना है, जिससे आप स्वस्थ भी बने रहेंगे और मां लक्ष्मी की, भगवान कुबेर की कृपा भी आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। एक बार फिर से आपको धनतेरस के इस त्यौहार की ढेर सारी शुभकामनाएं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए anaadi TV के साथ। नमस्कार।
नमस्कार।